दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाता हूँ कि कोई और इस वीडियो को देखे चाहे ना देखे लेकिन लड़के और पुरुष इस वीडियो को जरूर देखे दोस्तो सलाद के रूप में कच्चा प्याज खाना बहुत से लोगों को बहुत पसंद होता है मगर कच्चा प्याज हमारे शरीर पर क्या-क्या असर डालता है इस बात पर शायद कभी किसी ने विचार नहीं किया होगा क्यूंकि हमारे देश में लोग सेहत से पहले स्वात पर ज़ादा ध्यान देते हैं इसलिए दोस्तों स्वात के लिए किसी चीज को खाना है तो बस खाना है मगर दोस्तों हम लोगों को कोई भी चीज खाने से पहले उसके फायदे और नुकसान जरूर जान लेने चाहिए अज हम आपको कच्चे प्यास से हमारे शरीर पर क्या क्या असर पड़ता है उसी के बारे में बताने वाले हैं कच्चे प्यास को कैसे खाया जाए जिससे हमें सिर्फ कई तरह से शरीरिक फायदे हो ना के नुकसान मगर दोस्तों वीडियो को पहले आप लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताके आगे भी आपको हमारी नई वीडियो मिल सकें दोस्तों प्यास खाना यूँ तो सभी लोगों के लिए फायदे मन्द होता है मगर जिन लोगों को मदू में या फिर सांस की प्रॉब्लम होती है उनके लिए कच्चा प्यास बहुती फायदे मन्द होता है कच्चा प्याज खोन की नाडियों को खोलता है और खोन को बोडी में सही ढंक से बहने में मदद करता है कच्चा प्याज औरतों के मासिक धरम के समय काफी फाइदे मन होता है पीरेट से पहले अगर कच्चा प्यास खाय जाए तो और्थों को इस समय होने वाले दर्ज से छुटकारा मिलता है कच्चा प्यास बालों तथा स्किन के लिए बहुत ही फायदे मन्द रहता है जैतून के तेल में अगर प्यास के रस को मिला कर स्किन पर लगाय जाए तो ये कील मोहासो को दूर करता है और इससे स्किन का कलर भी काफी निखर जाता है दोस्तो अगर किसी को लंबे समय से खांसी और जुखाम रहता है तो प्यास के रस में शेहद मिला कर पीने से आसाने से बहुत रहत मिलती है कच्चा प्याज खाने से गैस और कब्स में भी फायदा होता है दोस्तो अभी इस वीडियो को आप सकिप मत करना क्योंकि अभी बहुत कुछ ऐसा है जो आपको फायदा पहुचाने वाला है दोस्तो अगर किसी को नाक में खूना आता है दोस्तो अगर किसी को पत्री की शिकायत है तो उसे प्याज के रस में चीनी मिलाकर शर्बत बनाकर पीना चाहिए इससे पत्री घुलने लगती है और जल्दी खतम हो जाती है दोस्तो पूर्षों में योन से जुड़ी समस्याओं के लिए भी कच्चा प्याज बहुत ही फायदे मत होता है कच्चा प्याज खाने से पूर्षों में काम की इच्छा बढ़ती है और वीर भी गाड़ा होता है बस आपको करना ये है कि एक जमच सफेद कच्चे प्याज के रस में एक जमच अद्रक कर रस मिला कर रोजाना सुभा पीना है इससे बस कुछी दिनों में आपकी ताकत काफी बढ़ जाएगी मगर दोस्तों अच्छी सेहत के लिए व्याम जरूरी है इसलिए इस बात का जरूर ध्यान रखे दोस्तों क्या आप कच्चा प्यास खाते हैं कमेंट में लिख कर हमें जुरूर बताएं वीडियो को लाइक कर लें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें धन्यवाद